कोरोना महामारी की तस्वीरे जो सामने आ रही है वो बेहत ही डरावनी है आज हम आपको लखनव और गाजियाबाद की दो अलग अलग तस्वीरे दिखाएंगे जो आप की रॉंग्टे खड़े कर देगे लखनव की तस्वीरे देखें अम्बूलेंस में आक्सीजन के लिए तड़कता हुआ ये मरीज जिसे अस्पताल में कहीं जगा नहीं मिल रहा है इस मरीज को कोई भी अस्पताल भरती नहीं ले रहा है क्योंकि अस्पतालों में इलाज के नाम पर मानों कुछ बचा ही नहीं अम्बूलेंस में परिवार रोते विलखते अपनों को बचाने के लिए इस अस्पताल से उस अस्पताल दोड़ लगा रहे हैं वही दूसरी तस्वीर भी हम आपको दिखाते हैं जो गाजियावाद की है जहां एक महिला एक नौजवान लड़के के साथ हैं गाड़ी में बैठी है और इसे अस्पताल में भरती कराने की भरपूर पोशी से कर रही है मरीज को सांस लेने में काफी परिशानी हो रही है मगर जिस अस्पताल में लेकर जाया जाता है उस अस्पताल में ना ही आउक्सीजन है, ना ही बेड़ है, ना ही इंजेक्शन हर तरफ कुरोना से जंग जीतने की बात सरकार कर रही है मगर उसी भारत देश में अस्पतालों से सरकार के बेहतर इलाज के दावों की पोल खुल रही है। आम जनता इलाज के लिए भटक रही है और सरकारें सिर्फ इलाज के नाम पर लॉकडाउन के नियम पालन करवा रही है। नियम का पालन तो करना ही चाहिए और लोग कर भी रहें वगर सरकार कुरोना से जंग जीतने में फेल होती हुई नजर आ रहें वगर बात करें हम लॉकडाउन की तो लॉकडाउन में भी आम जनता ही मर रही है और कुरोना से भी आम जनता मर रही है उत्तर परदेश की लखनव और गाजियाबाद की दो अलग अलग ये डरावनी तस्वीरें आप देखें है बात मुती स्वीरें वाल危陋 है झीकृ आEM झाइलनो जुऑने की झाइलितो बीजल में जियाई NOTAR जीज़ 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 जीज़